हाई दोस्तों मैं डाक्टर ओपी सिंग आप सभी को इस चैनल में स्वागत हैं दोस्तों आज बात करते हैं डाक्टर रखवे की आर फिप्टी टू आर बावन के कमिनेशन के बारे में दोस्तों जब भी हमें मिचली आती हो या यात्रा समंधित जैसे यात्रा में जैसे मोटसाइकल से चल रहे हैं या जीप से चल रहे हैं या कार से बस से ट्रेन से या एरो प्लेन से कहीं भी किसी भी साधन से जब हम यात्रा कर रहे हैं उस समय अगर उल्टी हो जी मिचलाए तो उसी स्थिती में ये दवा बहुत बेहतर काम करती है आर फिप्टी टू आर बावन दोस्तों इस दवा को मैं खाने का बिधी बता दे रहा हूँ कैसे खाएंगे दोस्तों जब भी जी मिचला रहा हो अगर ये दवा आपके पास हो तो उसी वक्त तो पच-पच मिनट पर भी ले सकते हैं या पहले सा ऐसा लग रहा है कि नहीं मैं जब भी कभी यात्रा करता हूं तो जी मिचलाने लगता है तो इस दवा को अगर देड़ से दो महीने अगर यूज करते हैं हम तो यात्रा के वक्त ये परसानी दूर हो जाती है किसी किसी को अगर उस समय होती भी है तो ये दवा आपने पास रखे रहें और यात्रा करते समय अगर पच-पच मिनट पर चार बार पांच बार छे बार अगर लेते हैं कुछ-कुछ समय पे तो फिर जी मचलाना और यात्रा करते समय जो भी इस तरह की परसानी होती है तो दूर हो जाता है और इसके साथ साथ मैं इलेक्टर हुमियो पैथी का दो मेडशिन बता रहा हूं एक एसवन है और एक एसटेन है एसवन को भोज से पहले दस गोली तीन बार ले और एसटेन को भोजन के बाद दस गोली तीन बार ले अगर कि आरफー 52 को और एसवन एसटेन को अगर यूज करते हैं 2-3 महिने के करीब तो यात्रा जब कर रहे हो इस तरह की परसानी आएगी आना ही बंध हो जाएगी अगर इस दवा को आप उप्योग करते हैं तो ऐसे कभी भी आप लो यात्रा करें तो हलकी भोजन ही लें इसी के साथ मैं एक अपिल जरूर करूँगा दोस्तों मेरे चैनल को सस्क्राइब करें वेल आइकम को दबाएं एक दुसरे को सेर करें ताकि मैं कभी भी इस तरह का वीडियो जो शरीर को लाभ पहुचाता हो मेडशिन के बारे में आप लोगों से सेर करूँ तो किसी और भाई बंदों को भी लाभ मिल सकें थाइंक्यू दोस्तों